अपको लगता है कि यhe धान का कैत है ये दिखिये पूरा अपोरा इदर सेट में सुखा पढ़ा हुआ है ये सीजन लग रहा है अफको कि ये धान का सेजन भी बारिज का सीजन भी अपने सेट में पूरा अपने सीस टो तो हम सिर्फ कह सकते हैं कि भी फिलाल दान का सीजन है यह दिखिए कैस जिती है जिसको सुभीधा है पाइप से कोई मोटर से कोई समर्सेबल से पाने दे रहें अपने ख्यतों में तो हर किसी को सुभीधा नहीं हो सकते हैं यह देखिए यह प्रकृति की सुभीधा होती है और यह चीज़े अलग है तो कुछ तो अंतर होगा है बड़ा गजब कैस्टिती है फिलाल धान की फसल और अगर सुखा नजर आए यह बहुत सर्मे की बात है और उपर वाला जब लग कुछ देखेगा नहीं है करेगा नहीं क्योंकि रूखा सिर्फ वही कर सकते हैं हम लोग सिर्फ तो कोशिस कर सकते हैं और जर्या तो उपर वाला ही है क्या यह मौसम बन चुगा है फिलाल जो भी है अच्छा है किसी के लिए तो अच्छा ही होगा और यह मेरा ब्रिक्ष जो लगाए हुए है हमका फोधा इधर बिजली का पोल भी गाड़ दिया गया है लेकिन अभी तार तक भी नहीं आया है क्या करेंगे होता है ठीक है जैसा है अच्छा है लेकिन अभी बारिस होनी चाहिए थे हो नहीं रही है चीक है मोसम तो सुहाना है साफ सुद्रा है लेकिन इससे कम सरेगा नहीं क्या कर सकते हैं जो है अच्छा है और एक यह नीम का हम पोधा लगाए हुए है जो कि छोटा था बड़ा हो चुका है धीरे धीरे बढ़ रहा है इधर आम का और इधर यह क्या है पता नहीं लेकिन कोई फल ही है इसको भी लगा दिये है कॉमेंट में जरूर बताएगा क्या चीज है यह रख लोग और यह देखिए यह आप क्या बोल रहे हैं यह भी इसको लगाए हुए इस साइड में जरूर बताएगा कॉमेंट में कौन सा पोधा है लेकिन यह ब्लॉग अभी इसी वक्त खतम करते हैं ऐसा लगा ब्लॉग शुरूर बताएं कोमेंट में धन्य बाद